Tuni chidiya, मैं अब आपके साथ नहीं रह सकता, मुझे ये शादी तोड़नी है।
टुन्नू जी, आखिर ऐसा क्या हुआ है जो आप मेरे साथ नहीं रहना चाहते?
शादी के बाद मुझे लगा मैं अमीर हो जाऊंगा, लेकिन आपके बूढ़े पापा ने ऐसा कुछ भी नहीं दिया। ऊपर से आप दोनों का खर्चा भी मुझे ही उठाना पड़ता है, इसीलिए मैं इस बंधन से आजाद होना चाहता हूँ।
टुन्नू जी, मैं इस छोटी सी बच्ची को लेकर कहाँ जाऊंगी? मुझ पे ना सही, लेकिन अपनी बेटी पर तो दया करें।
दया? दया ही तो करता आया हूँ अब तक, जो तुम दोनों को अब तक अपने घर में रखा। Tuni chidiya, तेरी समझ में नहीं आता है जो तू टुन्नू जी के पीछे ही पड़ी जा रही है। वो तुझसे छुटकारा पाना चाहते हैं और मुझसे शादी करना।
मुझे सब पता है नीलो, सब कुछ तेरा ही किया धरा है। मेरा घर उजाड़ते समय तुझे शर्म तो नहीं आ रही होगी।
टुन्नू, इस टूनी से कहिए कि अब यहाँ से चली जाए, वरना मेरा दिमाग खराब हो गया तो मैं ही यहाँ से चली जाऊंगी। Tuni chidiya, आप अपने बूढ़े पापा के घर क्यों नहीं चली जाती? वो तुम दोनों का पेट आराम से भर देगा।
टुन्नू जी, मैं आपको हमेशा के लिए छोड़ कर जा रही हूँ, लेकिन आप याद रखना, जिस गरीबी के कारण आपने मुझे छोड़ा है, इसी गरीबी के कारण एक दिन आपको भी छोड़ा जाएगा। ऐसा कहकर Tuni chidiya अपनी बेटी को लेकर वहाँ से चली जाती है और दुखी मन से एक पेड़ के नीचे बैठ जाती है। मैं पिताजी के पास नहीं जाऊंगी, वो कितनी मुश्किल से अपना ही गुजारा कर पाते हैं। अगर मैं चलेगी तो और भी चिंता में पड़ जाएंगे। मैं कहीं भी अपना गुजारा कर लूंगी, लेकिन घर नहीं जाऊंगी। ऐसा सोचकर Tuni chidiya रोए जा रही थी। तभी वहाँ पर एक बूढ़ा पक्षी आकर रुकता है, जो कि मिर्चियाँ बेच रहा था।
मिर्ची ले लो, हरी हरी मिर्ची ले लो।
Tuni chidiya आवाज सुनकर चौंक जाती है और जल्दी से मिर्ची वाले पक्षी को देखती है। ये तो पिताजी हैं, कहीं मुझे यहाँ बैठे देखेंगे तो क्या सोचेंगे, मैं जल्दी यहाँ से चली जाती हूँ। ऐसा सोचकर Tuni chidiya उड़ने ही वाली थी कि तभी उसका पिताजी उसके पास आ जाता है।
अरे टूनी बेटा, आप यहाँ क्या कर रही हो? कहीं पर जा रही हो?
हाँ पिताजी, मैं घर को ही जा रही थी, थकने के कारण यहाँ आराम करने बैठ गई।
अगर यही बात है तो अपने पापा से नजरें क्यों चुरा रही हो? सच सच बताओ क्या बात है, वरना मैं अभी टुन्नू जी के घर जाता हूँ।
अपने पापा की ये बात सुनकर चिड़िया उसे सब कुछ बता देती है और जोर जोर से रोने लगती है।
रो मत मेरी बेटी, चुप हो जा, तेरा पापा अभी जिंदा है। शायद उस घर के दरवाजे तेरे लिए बंद हों, लेकिन तेरे अपने घर के दरवाजे हमेशा ही खुले रहेंगे। चल बेटी, अपने घर चल।
फिर पापा चिड़ा अपनी बेटी को लेकर घर चला जाता है। वो भोजन देखता है जो कि थोड़ा ही बचा था।
बेटी, आप ये भोजन खा लें, मैं नदी से आप दोनों के लिए पानी लाता हूँ।
फिर चिड़ा पापा घर से चला जाता है। वो अपने दोस्त मिट्ठू तोते के घर जाता है।
कहो रिंकू भाई, क्या काम है? आज मिर्ची बेचने नहीं गए? मैं मिर्ची बेचने तो गया था, पर वो क्या है कि अचानक से टूनी बेटी आ गई तो भोजन का इंतजाम नहीं कर पाया। आप थोड़ा सा भोजन मुझे दे दो। हाँ हाँ रिंकू भाई, मैंने अभी अभी चावल बनाए हैं, आप ये चावल टूनी बेटी के लिए ले जाओ।
पापा चिड़िया जैसे ही चावल लेकर मुड़ता है तो उसे अपने पीछे टूनी चिड़िया दिखाई देती है। वो उसे देखकर चौंक जाता है। पिताजी, मैं इसलिए आपके पास नहीं आना चाहती थी। मुझे पता है आप अपना गुजारा ही मुश्किल से कर पाते हो। ऐसे में हम दोनों आप पर बोझ नहीं बनना चाहते थे।
चुप कर जाओ टूनी, बेटियां कभी बोझ नहीं होती। अब घर चलो।
फिर वह दोनों अपने घर आ जाते हैं और भोजन खाकर सो जाते हैं। सुबह हो जाती है। टूनी सबसे पहले उठी थी और वह घर का सारा काम निपटा देती है।
बेटी, मैं मिर्ची तोड़ने खेत जा रहा हूँ और फिर उन्हें बेचने बाजार जाऊंगा, तो घर आने में शाम हो जाएगी। आप बुलबुल के घर चले जाना, थोड़ा समय आपका कट जाएगा।
फिर पापा चिड़िया खेत चला जाता है। वो और दिन से भी ज्यादा मिर्चियाँ तोड़ लेता है, फिर उन्हें बेचने चला जाता है।
मिर्ची ले लो, हरी हरी मिर्ची ले लो। अंकल जी, मिर्चियाँ कैसी दी हैं? बेटी, पाँच रुपए की पाव है और बीस रुपए की एक किलो। अरे अंकल जी, आप तो बहुत महंगी मिर्ची दे रहे हो। नहीं नहीं बेटा, मैं कहाँ महंगी दे रहा हूँ, बाकी दुकानदार तो दस की पाव देते हैं, मैं तो पाँच रुपए की दे रहा हूँ। नहीं नहीं अंकल जी, मुझे तो दस रुपए की एक किलो चाहिए। आपकी मर्जी हो तो दें, वरना मैं चलती हूँ। अरे बेटा, दस रुपए की तो बहुत सस्ती है, पर तू ले जा, अगर नहीं बेचूंगा तो भोजन कहाँ से ले जाऊंगा।
ऐसा कहते हुए चिड़ा पापा गोरी कौवी को मिर्ची दे देता है और फिर पक्षी भी उसी रेट में मिर्चियाँ लेना पसंद करते हैं, जिससे चिड़ा पापा को बहुत कम पैसे मिलते हैं। फिर वो मिर्चियाँ बेचकर अपने घर आ जाता है। पिताजी, क्या इस बार खेत में मिर्चियाँ कम लगी हैं जो इतने कम पैसों में बिच पाती हैं?
नहीं टूनी बेटा, मिर्ची तो खूब लगी है, पर इस बार रेट बिल्कुल अच्छा नहीं है, कोई एक रुपया भी बचत का नहीं देता।
कोई बात नहीं पिताजी, हम इतने में ही गुजारा कर लेंगे। फिर वह तीनों अचार से रोटी खाते हैं। तभी चिड़िया को एक आइडिया आता है। पिताजी, क्यों ना हम मिर्ची का अचार बनाकर बेचें, अचार में तो काफी बचत होती है।
हाँ टूनी बेटी, आप ठीक कह रही हो, परंतु अचार बनाने के लिए अचार का सामान लाना पड़ेगा और हमारे पास तो थोड़े भी पैसे नहीं हैं।
पिताजी, आप तोते अंकल से कुछ पैसे उधार ले आओ, हम अचार बेचकर उनके पैसे वापस कर देंगे। फिर चिड़ा पापा ऐसा ही करता है, वो पैसे उधार लेकर सामान ले आता है। पिताजी, अब हम खेत पर चलते हैं और ढेर सारी मिर्चियाँ तोड़ लाते हैं। फिर वह दोनों खेत पर मिर्ची तोड़ने चले जाते हैं। वो खूब सारी मिर्चियाँ तोड़ते हैं, फिर उन्हें घर ले आते हैं। पिताजी, आप ये मिर्ची काटें, मैं तब तक मसाले पीस देती हूँ। फिर tuni chidiya मसाले पीसती है और अचार बनाना शुरू करती है। फिर शाम होने तक सारा अचार बन जाता है।
वाह टूनी बेटी, अचार से तो बहुत खुशबू आ रही है, लगता है अचार बहुत स्वादिष्ट बना है।
हाँ पिताजी, ये अचार माँ बनाया करती थी। आप एक डब्बा पचास रुपए का बेचना। और सुबह होते ही चिड़िया पापा अचार बेचने चला जाता है। वो एक डब्बा खुला रख देता है, जिसकी महक सारे बाजार में फैल जाती है। अरे बाबा, ये मिर्ची का अचार कितने रुपए का दे रहे हो? खुशबू तो बड़ी प्यारी आ रही है।
बेटा, ज्यादा महंगा नहीं है, बस एक डब्बा पचास रुपए का है।
ठीक है बाबा, आप मुझे दो डब्बे दे दो। फिर कबूतर अचार खरीद कर वहाँ से चला जाता है। फिर और पक्षी वहाँ पर आ जाते हैं और अचार खरीद कर ले जाते हैं। कुछ ही देर में सारा अचार बिक जाता है।
आज तो बहुत अच्छी कमाई हुई है, आज से पहले इतनी महंगी मिर्ची कभी नहीं बिची।
पिताजी, आपका अचार बेचने का पहला दिन कैसा रहा?
टूनी बेटी, पहले ही दिन सारा अचार बिच गया, अगर और होता तो वो भी बिच जाता।
ठीक है पापा, कल से और भी ज्यादा अचार बनाऊंगी। आप इन पैसों से अचार का सामान ले आएं। अब टूनी दिन रात मेहनत करके अचार बना रही थी और उसका बनाया हुआ अचार सभी पक्षी पसंद करने लगे थे। इस तरह से उनकी रोज की आमदनी बहुत अच्छी होती है। फिर कुछ महीनों में ही उनकी सारी गरीबी दूर हो जाती है और वह जंगल के सबसे बड़े पक्षी बन जाते हैं।
बेटी, आपके कारण ही मैं आज बड़ा पक्षी बन पाया हूँ। आप तो लक्ष्मी का रूप हो। उस टुन्नू चिड़े को क्या पता जो आपको घर से बाहर निकाल दिया।
ऐसे ही वो तीनों बहुत खुश थे और इधर टुन्नू चिड़े का तो बुरा हाल था।
ना तो आप कोई काम करते हो और ना ही अपने घर रहते हो, बस मुफ्त की खाते हो। नीलो जी, आपका बर्ताव कुछ बदला बदला लगता है, आप ऐसा क्यों कर रही हो? मैं तो आपकी सारी बातें मानता हूँ। मेरी बातें नहीं मानोगे तो क्या मुझ पे हुक्म चलाओगे? अब जाओ कहीं से भी कमा के लाओ। आप आराम से भी तो ये बातें कह सकती हो, इतने ताने सुनाने का क्या काम? मैं गरीब तो पहले से ही हूँ, फिर आप ऐसे क्यों करती हो जैसे आज ही पता चला हो? मुझसे जबान मत लड़ाओ और कहीं जाकर कोई काम धंधा ढूंढो। अगर काम ना मिले तो मेरे घर ना आना, अपने टूटे फूटे घर में जाकर सो जाना।
नीलो चिड़िया की ऐसी कड़वी बातें सुनकर टिन्नू चिड़ा वहां से चुपचाप चला जाता है और कहता है,
अब मुझे पता चल गया, गरीब की इज्जत तो कोई गरीब ही कर सकता है। मैंने अमीर पत्नी के लालच में अपने गरीब टूनी को छोड़ दिया, वो मेरा कितना ख्याल रखती थी।
ऐसा सोचकर टुन्नू चिड़ा Tuni chidiya के घर चला जाता है, लेकिन उसे टूनी का घर कहीं दिखाई नहीं देता। वो आसपास वालों से पता करता है।
आप बता सकते हैं यहाँ पर मेरी पत्नी टूनी रहती थी, अब वो कहाँ है? Tuni chidiya? Tuni chidiya तो कहीं नहीं गई, वो तो इसी घर में रहती है।
तोते की ये बात सुनकर टिन्नू चिड़ा चौंक जाता है और उसे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं होता कि तभी Tuni chidiya अपनी बेटी के साथ घर से बाहर आती है।
टूनी जी, मुझे माफ कर दो, मैं अपने किए पर बहुत शर्मिंदा हूँ।
नहीं टुन्नू जी, मैं आपको कभी माफ नहीं करूंगी। अब मुझे आपकी कोई जरूरत नहीं है। जब थी तब आप नीलो चिड़िया के साथ थे, अब चुपचाप यहाँ से चले जाओ।
टूनी जी, मैंने आपके साथ बहुत बुरा किया, परंतु मुझे अब उसका बहुत पछतावा है। आप कृपया मुझे माफ कर दें।
Tuni chidiya उसकी सारी बातों को अनसुना करके वहाँ से जा रही थी कि तभी उसकी बेटी कहती है, मम्मा पापा को माफ कर दो, मुझे पापा के भी साथ रहना है। माफ नहीं करोगी तो पापा यहाँ से चले जाएंगे। अपनी बेटी की यह बात सुनकर चिड़िया रुक जाती है और टुन्नू चिड़े को माफ कर देती है।
मेरी छोटी सी बेटी ने मुझे समझा और मैं इतना समझदार होकर भी ना समझ निकला। मेरी प्यारी बेटी, आप भी मुझे माफ कर दें।
फिर वो सभी पक्षी मिलजुल कर एक साथ रहने लगते हैं और अपने पुराने दिनों को भूल जाते हैं। टुन्नू भी अपने परिवार से मिलकर बहुत खुश था। Tuni chidiya और कालू कौवा कबूतर भोजन की तलाश में निकल पड़ते हैं, परंतु भोजन खोजते खोजते वह अपने जंगल से बहुत दूर आ जाते हैं।
दोस्तों, सुबह से दोपहर हो गई है पर हमें अभी तक भोजन नहीं मिला है।
कालू, मेरे तो पंखों में दर्द हो रहा है। कालू कबूतर भैया, भोजन तो हमें हर हाल में खोजना ही होगा, वरना हमारे बच्चे भूखे ही रह जाएंगे। वो तीनों ऐसे बातें ही कर रहे थे, तभी एक चील उन्हें अपने पास बुला लेती है।
मैंने आप सबकी बातें सुनी, आप यहाँ भोजन की तलाश में बड़ी दूर से आए हो।
हाँ चील बहन, हम भोजन की तलाश में ही निकले थे, परंतु हमें अभी एक भी दाना भोजन का नहीं मिला। हमारे नन्हे बच्चे भूख से तड़प रहे होंगे।
मेरे पास थोड़ा भोजन रखा है, अगर तुम चाहो तो वह भोजन अपने साथ ले जा सकते हो। नहीं टूनी, हम इस चील से भोजन नहीं लेंगे। मैं सब जानता हूँ इसकी चाल के बारे में। पहले हमें भोजन का लालच देगी और फिर हमें ही भोजन बना लेगी। नहीं नहीं कालू कौवे, मैंने तो आपकी बातें सुनी तो बस मैंने सोचा कि क्यों ना आपकी थोड़ी मदद कर दूं।
टूनी और कबूतर को तो चील की बातों पर विश्वास हो जाता है, परंतु कालू कौवा तो अभी भी सोच में पड़ा हुआ था और चील उन्हें भोजन लाकर दे देती है।
ये लो भोजन, आप यहाँ से जल्दी चले जाओ। अगर कभी दोबारा से भोजन चाहिए तो इसी समय यहाँ आ जाना।
वे तीनों चील से भोजन लेकर वहाँ से अपने जंगल आ जाते हैं। देखा कालू भैया, आप बेकार में ही चील को बुरा भला बोल रहे थे, वो तो बस हमारी मदद करना चाहती थी।
हाँ Tuni chidiya, आप सही कह रही थी, पर मेरे तो एक बात समझ में नहीं आई कि चील ने हमें जल्दी जाने को क्यों कहा।
हाँ कालू भैया, हम चील के पास दोबारा जरूर जाएंगे और पूछेंगे कि उसने हमें जल्दी जाने को क्यों कहा। ऐसे बातें करके वह तीनों अपने अपने घर चले जाते हैं और कालू कौवा सारी बातें अपनी पत्नी गोरी को बताता है।
कालू जी, जाने दो उस टूनी और कबूतर को चील के पास, पर आप दोबारा से उस जंगल भी मत जाना, ये मांसखोर चील बड़े ही चालाक होते हैं। ठीक है गौरी जी, मुझे भी उस चील की बातों पर जरा भी विश्वास नहीं है। मैं कल उनसे मना कर दूंगा और अकेला ही भोजन लेने जंगल चला जाऊंगा।
फिर वह दोनों भोजन खाकर सो जाते हैं। अगली सुबह टूनी और कबूतर कालू को बुलाने उसके घर आते हैं।
टूनी, कालू जी को तो कल से ही तेज बुखार है, इसीलिए आप दोनों ही भोजन लेने चले जाओ और हो सके तो थोड़ा भोजन हमारे लिए भी ले आना।
ठीक है गोरी बहन, आप अच्छे से कालू भैया का इलाज करवाना और भोजन की चिंता मत करना। ऐसा कहकर टूनी और कबूतर वहाँ से चले जाते हैं और उसी चील के पास पहुँच जाते हैं। सोना चील, क्या आप हमें आज भी थोड़ा भोजन दे सकती हो?
हाँ हाँ, क्यों नहीं, मैं अभी तुम दोनों को भोजन देती हूँ।
परंतु सोना चील, इतना सारा भोजन आपके पास कहाँ से आता है? आप तो घर से बाहर भी नहीं जाती हो। कबूतर भैया एकदम सही कह रहे हैं, और आपने कल हमें भोजन देकर जल्दी जाने को क्यों कहा?
वो मैंने इसलिए कहा था क्योंकि ये सारा भोजन वो दुष्ट मोनू चील लाता है। अगर वह आपको देख लेता तो आपको जिंदा ही खा जाता।
सोना चील, कौन है वो दुष्ट? हमें उसके बारे में बताओ।
वह मुझसे शादी करना चाहता था, लेकिन जब मेरे माता-पिता ने शादी करने से मना कर दिया तो उसने उन्हें मार डाला। वह बहुत खतरनाक है।
तो सोना चील, आप यहाँ से कहीं भाग क्यों नहीं जाती?
मैं यहाँ से कई बार भाग चुकी हूँ, पर वो दुष्ट मुझे कहीं न कहीं से ढूंढ ही लाता है।
चिंता मत करो सोना चील, आप हमारे साथ हमारे जंगल चलो। वह तीनों ऐसे बातें ही कर रहे थे कि तभी वहाँ पर दुष्ट चील आ जाता है और उनकी सारी बातें सुन लेता है।
तो कबूतर, तू इसे अपने साथ जंगल लेकर जाएगा, मैं तुझे अभी सबक सिखाता हूँ।
ऐसा कहकर वह चील उन्हें बांध देता है।
अभी तो मेरा पेट भरा हुआ है, सुबह तुम दोनों को अपना भोजन बना लूंगा।
और इधर गोरी कौवी कालू कौवे से कहती है,
कालू जी, सुबह से शाम हो गई है और टूनी और कबूतर अभी तक नहीं आए हैं। कहीं उस चील ने उन्हें अपना भोजन तो नहीं बना लिया? गौरी, मुझे भी ऐसा ही लगता है। अच्छा हुआ जो मैं उनके साथ नहीं गया। कालू जी, एक बार हमें देखना तो चाहिए कि आखिर हुआ क्या है। नहीं नहीं गौरी, तुम्हें वहाँ पर जाके मरना है क्या? नहीं कालू जी, मैं कुछ नहीं जानती, आपको मेरे साथ चलना ही होगा।
फिर वह दोनों निकल पड़ते हैं और सोना चील के घर के बाहर रुक जाते हैं।
आप रुको गौरी जी, पहले मैं देखता हूँ। अरे गौरी जी, टूनी और कबूतर तो यहाँ बंधे पड़े हैं। हटो कालू जी, मुझे भी देखने दो। अरे ये क्या, इनके साथ तो एक चील भी है जो बंधे पड़े हैं। और ये क्या, एक बड़ा चील भी अंदर सो रहा है।
फिर वह दोनों चुपके से घर के अंदर चले जाते हैं और उन तीनों की रस्सियां खोल उन्हें बाहर ले आते हैं।
आप तीनों ऐसे कैसे बंधे पड़े थे? और वो बड़ा चील कौन है जो अंदर बड़े आराम से सो रहा था?
गोरी कालू, हम तुम्हें सब बता देंगे, पहले हमें यहाँ से अपने जंगल जाना होगा। फिर वह तीनों जल्दी जल्दी अपने जंगल आ जाते हैं और गोरी कौवी को भी सारी बातें बता देते हैं।
ये क्या किया टूनी, अब वह दुष्ट चील सोना को ढूंढते ढूंढते यहाँ तक आ जाएगा और हम सबको जिंदा ही खा जाएगा।
नहीं गोरी बहन, अब हमें उस दुष्ट से डरने की कोई जरूरत नहीं है। हम सोना चील की शादी अपने जंगल के पहलवान चील से करवा देंगे, फिर वह उसका सामना अकेले ही कर लेगा। फिर वह सब पहलवान चील के घर चले जाते हैं और उसे सारी बातें बताते हैं।
सोना जी, क्या आप मुझसे शादी करने को तैयार हो? हाँ पहलवान जी, मैं आपसे शादी करने को तैयार हूँ, पर आपको उस दुष्ट से मुकाबला करना पड़ेगा।
फिर वह दुष्ट चील उन्हें ढूंढते ढूंढते वहाँ पर आ जाता है। चील और पहलवान चील में जमकर मुकाबला होता है और उस मुकाबले में दुष्ट चील मारा जाता है। यह देखकर सभी पक्षी बहुत खुश हो जाते हैं।